નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો. હવે આજે આપણે સોળમો પાઠ આવ્યા भारतीय संस्कृति में गुरु शिष्य संबंध। तो इनके लेखक जो है आनंद शंकर माधवन। इनका परिचय करते हैं। श्री आनंद शंकर माधवन का जन्म केरल प्रदेश के क्विलन ज़िले में हुआ। डॉक्टर जाकिर हुसैन के संपर्क में आने से हिंदू मुस्लिम के मधुर संबंधों के पक्षधर बन गए। महात्मा गांधी के भारत छोड़ो आंदोलन में भी माधव जी का सक्रिय सहभाग रहा। जेल में रहकर हिंदी भाषा का अध्ययन किया। जेल से छूटकर आप भारत भ्रमण को निकल पड़े और बाद में बाहर में, बिहार में मंदार विद्यापीठ की स्थापना की। सन उन्नीस सौ चौरासी में अद्वैत मिशन और सन उन्नीस सौ पचासी में शिवधाम अभिनव शिक्षा नगरी की स्थापना की। अब आप तीनों संस्थाओं के संचालक हैं। मलयालम तथा तमिल दोनों की भाषाओं पर पूर्ण अधिकार होने के बावजूद आपने हिंदी साहित्य में सृष्टि की। आपके विषयों में दार्शनिकता, आधुनिकता एवं आध्यात्मिकता का बाहुल्य है। बिखरे हुए हीरे, अंशलाका, हिंदी आंदोलन, आमंत्रित मेहमान, आरती, उषा, संजीवनी आदि आपकी प्रमुख रचनाएँ हैं। आमंत्रित मेहमान बिहार राष्ट्रभाषा परिषद का द्वारा पुरस्कृत है। माधव जी ने प्राचीन गुरु शिष्य परंपरा की गरिमा को स्पष्ट करते हुए वर्तमान शिक्षा प्रणाली पर परोक्ष रूप में करारा व्यंग किया। हमारे समाज में व्यावसायिक संस्कृत का बोलबाला है। इस कारण गुरु शिष्य संबंधों में परिवर्तन आया है। पहले विद्यालय मंदिर के समान माने जाते थे। शिक्षा देना एक आध्यात्मिक अनुष्ठान था। वह परम सुख प्राप्ति का एक माध्यम था। तो उस जमाने में पैसे देकर शिक्षा खरीदी नहीं जाती थी। तो क्या आज वैसी थी स्थिति है? क्या आज शिक्षा के क्षेत्र में वही निष्ठा, वही त्याग नज़र आता है? तो लेखक ने हमें अंतर्मुख होकर सोचने के लिए बाध्य किया है। तो आगे हम पाठ पढ़ते हैं कि हमारे समाज में व्यावसायिक संस्कृति का बोलबाला है। बोलबाला यानी कि प्रचलन। इसी कारण गुरु शिष्य संबंध में परिवर्तन आया है। तो पहले विद्यालय मंदिर के समान माने जाते थे। शिक्षा देना एक आध्यात्मिक अनुष्ठान था।
वह परमेश्वर प्राप्ति का एक माध्यम था। पैसे देकर शिक्षा खरीदी नहीं जाती थी। आज स्थिति बिल्कुल बदल गई है और अब शिक्षण कार्य पेट पालने का साधन बन गया है। जिसे भारतीय संस्कृति का कहा जाना चाहिए, वह आज भारतीय मानसिक स्थिति में क्रियाशील नहीं है। तो आज एक प्रकार की अव्यवस्थित व्यावसायिक संस्कृति पर्याप्त है, जिसकी जड़ शायद यूरोप में है। भारतीयों के सार्वजनिक महाव्यवहार में गुरु शिष्य संबंध का भी तदनुरूप परिवर्तन हो गया है। तदनुरूप यानी कि उसके अनुसार। यहाँ गुरु वेतन भोगी वेतन भोगी यानी कि वेतन पर गुजारा करने वाला। यहाँ पर गुरु वेतन भोगी यानी कि वेतन पर गुजारा करने वाला नहीं होते थे और न शिष्य को ही शुल्क देना पड़ता था। शुल्क यानी कि फ़ीस। पैसे देकर विद्या खरीदने की यह क्रय विक्रय क्रय विक्रय पद्धति निस्संदेह उस भारतीय मिट्टी का उपज नहीं है। शिक्षणालय एक प्रकार के आश्रम अथवा मंदिर के समान थे। गुरु को साक्षात परमेश्वर ही समझा। साक्षात यानी कि प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष परमेश्वर ही समझा जाता था। शिष्य पुत्र से अधिक प्रिय होते थे। यहाँ सम्मान मिलना ही शक्ति पाने का रहस्य है। प्राचीन काल में गुरु की शिक्षादान किया उनका आध्यात्मिक अनुष्ठान थी। परमेश्वर प्राप्ति उनका एक माध्यम था। वह आज पेट पालने का ज़रिया बन गई है। प्रारंभ में, में विवेकानंद को भारत में महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त नहीं हुआ, पर जब उन्होंने अमेरिकन नाम नाम कमा लिया तो भारतवासी दौड़े मालाएँ लेकर स्वागत करने लगे। रविंद्रनाथ ठाकुर को भी नोबेल पुरस्कार मिला तो बंगाली लोग दौड़े। यह यह राग अलापते हुए अलापते हुए अमादेर ठाकुर अमादेर ठाकुर सुपुत दक्षिण भारत में कुछ समय पहले तक भारत ना भरतनाट्यम और कथकली को नहीं पूछता था। पर जब उसे विदेशों में मान मिलने का ने लगा तो आश्चर्य से भारतवासी सोचने लगे, अरे हमारी संस्कृति में इतनी अपूर्व चीजें भी पड़ी थी क्या? यहाँ के लोगों को अपनी खूबसूरती नहीं नजर आती, मगर पराये के सौंदर्य को देखकर मोहित हो जाते हैं। जिस देश में ज्ञान पाने के लिए मैक्स मुलर के जीवन भर प्रार्थना की कि उस देश के निवासी आज जर्मनी और विलायत जाना स्वर्ग जाने जैसा अनुभव करते हैं। विलायत जाने पर स्वर्ग जैसा अनुभव करते हैं। ऐसे लोगों को प्राचीन gurushisya sambandh की महिमा सुनाना गधे को गणित सिखाने जैसा व्यर्थ प्रयास ही हो सकता है। एक बार सुप्रसिद्ध भारतीय पहलवान गामा मुंबई आए। पहलवान गामा मुंबई आए। उन्होंने विश्व के सारे पहलवानों को कुश्ती में चैलेंज, कुश्ती में चैलेंज दिया। अखबारों में यह समाचार प्रकाशित होते ही एक पारसी पत्रकार ने उत्सुकतावश उनके निकट पहुंचकर उनसे पूछा, साहब, विश्व के किसी भी पहलवान से लड़ने के लिए आप तैयार हैं तो आप अपने अमुक शिष्य से ही लड़का विजय प्राप्त करके दिखाओ। गामा आजकल के शिक्षाक्रम में रंगे नहीं थे, इसलिए उन्हें इन शब्दों ने हैरान कर दिया। आंखें फाड़कर उस पत्रकार का चेहरा ताकते ही रह गई, ताकते ही रह गई। बाद में धीरे से कहा, भाई साहब, मैं हिंदुस्तानी हूँ। हमारा अपना एक निजी रहन सहन है। निजी यानी कि अपना। शायद इससे आप, आप, आप परिचित नहीं हैं। जिस लड़के का आपने नाम लिया, यानी कि जिस लड़के का आपने नाम लिया, वह मेरे पसीने के कमाई, मेरा खून है और मेरे बेटे से भी अधिक प्यार है। इसमें और मुझमें फर्क नहीं, कुछ नहीं है। मैं, मैं लड़ा या वह लड़ा, दोनों बराबर ही होगा।
हमारी इस परंपरा को आप समझने की चेष्टा कीजिए। हम लोगों को वंश परंपरा से शिष्य परंपरा अधिक प्रिय है। ख्याति और प्रभाव में हम सदा यह चाहते हैं कि हम अपने शिष्यों से कम प्रया, कम प्रभावी रहे। पानी हम यही चाहेंगे कि, यानी हम यही चाहेंगे कि संसार में जितना नाम मैंने कमाया, उससे कहीं अधिक मेरे पिता कमाए। मुझे लगता है आप हिंदुस्तानी नहीं हैं। क्या कहते हैं कि आप हिंदुस्तानी नहीं हैं। भारत में गुरु शिष्य संबंध का यह भव्य रूप आज साधुओं, पहलवानों और संगीतकारों में थोड़ा बहुत ही सही पाया जाता है। भगवान रामकृष्ण बरसों योग्य शिष्य को पाने के लिए प्रयत्न करते रहे। उनके जैसे व्यक्ति को भी उत्तम शिष्य के लिए रो रो कर प्रार्थना करनी पड़ी थी। इसे समझा जा सकता है कि एक गुरु के लिए उत्तम शिष्य कितना महंगा और महत्वपूर्ण है। संतान प्राप्ति वर्ग उन्हें दुख नहीं देता, पर बगैर शिष्य के रहने के लिए वे एकदम तैयार नहीं होते। इस संबंध में भगवान ईसा का एक कथन सदा स्मरणीय है। उन्होंने कहा था, मेरे अनुयायी लोग मुझसे कहीं अधिक महान है और उनकी जूतियाँ होने की योग्यता भी मुझमें नहीं है। यही बात है गांधी जी बनने की क्षमता जिनमें है, उन्हें गांधी जी अच्छे लगते हैं और वे ही उनके पीछे चलते भी हैं। विवेकानंद सिर्फ उन्हें पसंद आएंगे जिनमें विवेकानंद बनने की अद्भुत शक्ति निहित है। कविता के मर्मज्ञ और रसिक स्वयं कवि से अधिक महान होते हैं। संगीत के पागल सुनने वाले ही स्वयं संगीतकार से अधिक संगीत का रसास्वादन करते हैं। निहित यानी कि समर्थ। यहाँ पूज्य नहीं पुजारी ही श्रेष्ठ है। यहाँ सम्मान पाने वाले नहीं सम्मान देने वाले महान है। स्वयं पुष्प में कुछ नहीं है, पुष्प का सौंदर्य उसे आने वाले की दृष्टि में है। दुनिया में कुछ नहीं है, जो कुछ भी है हमारी चाह में, हमारी दृष्टि में है। यह अद्भुत भारतीय व्याख्या अजीब सी लग रही, अजीब अजीब सी लग सकती है, पर हमारे पूर्वज सदा इसी पंथ के यात्री रहे हैं। उत्तम गृह में जाति भावना भी नहीं रहती। कितने ही मुसलमान पहलवानों के हिंदू चेले हैं और संगीतकारों के मुसलमान शिष्य रहे हैं। पर यहाँ परख गुण की साधना की और प्रतिभा की होती भक्ति और श्रद्धा की ही कीमत है, न कि जाति संप्रदाय, आचार विचार या कर्म की। मुझे क्या लिखाया था कि विद्वान मुसलमान ने ही है कि उन्होंने कभी नहीं सोचा कि यह हिंदू है और मुसलमान बनना चाहिए। पुराने जमाने में मौलवी लोग बड़े बड़े रामायणी होते थे। रसास्वादन यानी कि रस का आनंद लेना। और आज देहांतों में भरत मियाँ, रंजीत मियाँ आदि अधिक संख्या में दिखाई देते हैं। आज के गुरु भी सिर्फ सेवा लेने में चतुर है, देने में नहीं। उपनिषदों में आचार्यों ने कहा, सेवा देने का की चीज है, लेने की नहीं। सेवा लेने के अधिकारी बच्चे, रोगी, असहाय और वृद्ध बच्चों को परमेश्वर परमेश्वर का ही मूर्त रूप समझ सेवा रूपी पूजा से उनकी शक्ति को प्रज्वलित करने क्षमता और सहृदयता रखने वाले ज्ञानी और तपस्वी पुरोहित आजकल के गुरु नहीं रह गए। किसी भी देव मंदिर की मूर्ति की शक्ति उतनी मात्रा तक ही संभव है। रामायण यानी कि राम की कक्षा की कथा कहने वाला, चेला यानी कि शिष्य। जितनी मात्रा तक उसकी पुजारी की भाव पूजा में नैवेद्य भावना भरी रहती है। समझ में आया? तो आपको ये पाठ जो है वह यहाँ पर पूर्ण हो पूर्ण हो गया है। तो अब इसका शब्दार्थ, मुहावरे वो आपको अपनी नोटबुक में लिख लेना है।